हलो में वेलकम वेलकम बैक टू माई चैनल मैं हूँ अनिद्बान और मैं आज आप लोग के सामने एक नया वीडियो लेके आया हूँ वाई एम सो एक्साइड़ टुड़ेज काल से मार्कुरी डिट्रोग्रेट हो रहा है तो जो लोग relationship में हो तो जारा समल के जो लोग reconciliation के लिए वेट कर रहे हो आप लोगों के लिए एक बहुत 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 बड़ा opportunity तो आज हम दिखेंगे कि आपके partner present हो सकते हैं, past हो सकते हैं, क्या सोच रहे है उनके दिल में क्या चल रहे है उसका next action क्या होने वाला है and आप दोनों के vibes और future कैसा दिख रहा है आज अब ही हम यह reading देखेंगे तो प्लीज आप को तो पता ही है कि यह reading general है तो जो जो चीज आपके साथ resonate करेंगे वही चीजों को ले लीजेगा बागी सारे चीजों को छोड़ दीजेगा and अगर आप लड़की हो लड़की हो कोई भी community से हो तो यह reading को आप enjoy कर सकते हो and last प्लीज आप लोग वीडियो देखने के बाद वीडियो को like and channel को subscribe करके bell icon को दबा दीजिए और subscribe button के पास all button पे click कीजिए क्योंकि दढ़ासल मैं जितना वीडियो अप्लोड करता हो वो सारे वीडियो अप्लोड के notifications पे नहीं आते तो please all button को जरूर click कीजिएगा आज जरा सा देख लीजिएगा तो चलिए मैं पहले देख लेता हो कि आपके partner के तरब से कौन सा energy आ रहा है आज उनके दिल में क्या चल रहा है समझ आ रहा है स्टोरी क्या है समझ आ रहा है स्टोरी क्या है सान ओ माई गॉड क्या हो रहा है आपके partner आपको miss कर रहे है क्यों miss कर रहे है या आपके partner आपके उपर emotional अत्याचार किया आपके partner आपको time नहीं दिया आपको बक्त नहीं दिया और आप उसको crave करते रहे, तो आज उसको याद आ रहा है कि आप जो उसको इतना प्यार करते थे, उसके reason क्या था, simply unconditional love, but वो आपको प्यार उस टाइम पे नहीं करते थे, क्योंकि वो आपको कभी भी trust ही नहीं कर पाये थे, तो आप दुनों के बीच में जो भी misunderstandings हुआ, वो उनों के बीच में जो भी चीज हुआ, जो भी misunderstanding argument हुआ, उसके communications के गलती उनके तरफ से थे, वो time नहीं दे पा रहे थे, वो आपको note contact करके रखे थे, तो communications नहीं हो पा रहा था, because वो बहुत busy थे, वो आपको priority नहीं दे पा रहे थे, वो सारे चीज अभी आज वो सोच रहे ह या फिर हो सकते है कि आपको block कर गिये थे, और recently वो block को unlock करने के लिए सोच रहे है, आप में से बहुत सारे लोगों के unlocking system चालू हो जाएगा, तो अगर आपके partner आपको block करके रखे है, congratulations, आज या फिर कल, within 5 hours, या फिर हो सकते है, within 5 days, आपके partner आपको unlock करेंगे, क्यों unlock करें समझ नहीं पाते हैं, मैं देख रहा हूँ कि आप उसको time देते हो, pamper करते हो, आप उसके लिए कुछ भी कर सकते हो, मैं यहाँ पर देख सकता हूँ, यह एक long distance relationship हो सकता है, यह same gender couple हो सकता है, यहाँ पर kind of मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पर same age couple भी हो सकते है, या फिर आपक वो बहुत अच्छे कामाते हैं, फिर उसका degree बहुत हाई है, बट फिर भी वो एक big kid है, यह हमेशा question करते रहते हैं, यह बहुत ज़दा astrology पे अभी बहुत ज़दा focus करें, बट हाला कि यह सब चीज में यह बिलकुल यकीन ही नहीं रखता है, बट अचाना कि इसको क्या लग क्यों? मैं बोल रहा हैं क्या आप में से जरूर, यह तो आप pray कर रहे हो, यह फिरर टैरो रीडिंग किये हो, यह भी law of attraction किये हो, यह फिर spell किये हो, आप इस person को आपके तरफ खींच रहे हैं। क्यूं क्यों भीच रहे हो, क्यों आपको पता है कि यह person आपके soulmate है, यह person आप हो, आपके twin flame हो सकते है, आप इसके twin flame हो but the sun मतलब क्या है, यह ego के दुकान है, क्योंकि यह इतना egoistic है सब कुछ जानने के बाद भी यह शायद आपको accept नहीं कर रहे है, हो सकते है यह एक spiritual person हो हो सकता है कि यह एक tarot reader हो हो सकता है यह एक बहुत young person हो, जैसे के मानलो, बहुत young talented person जिसको बहुत practical है जो यह सब kind of जो यहां तब के वगवान को भी नहीं मानते है जो बहुत practical है, जो बहुत egoistic person है, जिसके लिए hard work बहुत important है, जिसके लिए generosity बहुत important है, जिसके लिए name and fame बहुत important है, जो कर्मा को मानते हैं, बट ये सब kind of impractical चीज़ों में जिसका believe नहीं है, जिसका astrology, tarot, इस पर believe नहीं है, तो ये person धीरे-धीरे आपके पास आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, इसको क्यों आना है, ये भी इसको पता नहीं है, बट सोय भी नहीं हो, ये फिर आपके दिमाग भी घूम दिया है, कि अचानक कैसे ये हो सकता है, तो मैं देख सकते हूँ एक on and off connections, finally stable connection पे बदल जा रहे हैं, because आपके partner कुछ ऐसे ही सोच रहे हैं, all of us उसको पता चल गया है, कि उनको क्या करना चाहिए, और वो क्या गलतिया किये थे, उसके, आपके साथ क्या गलतिया किये थे, अभी यहाँ पे जो zodiac sign आ रहे है, Taurus, वर्गो, के प्रिकन, Leo and Gemini Libra Aquarius के, और मैं ये भी देख सकते हूँ, ये person आपको रुलाये थे, और इसलिए इसको लगता है, कि ये जैसे सोचते हैं, शायद आप इसको नहीं सोचते हो बहुत socializing करते रहते हैं, friends बनाते रहते हैं, बड़ जो इसको सच में कदर करते हैं, इसके बारे में इसको पता नहीं चलता है, कभी भी आपके लिए कि ताइम ही नहीं दिया, ये सब चीज आज उसके बारे में, आज उसको पता चल रहे हैं, उसको मन में हैं, ये बहुत ज़रा regret महसूस कर रहे हैं आपको छोड़के, ये फिर मैं ये भी देखना हूँ, आप में से बहुत सारा लोग इसको ब्लॉक करके रखे हो, ये फिर आपने ठान लिये हो, कि आप इससे बात नहीं करेंगे कुछ ऐसे चीज, तो ये इसलिए आपके करीब आ रहे है, जब आप effort देना बत कर रहे हो, तो ये आपको छोड़ नहीं छोड़ना चाहेंगे, तो इसलिए उसके बाद vibes is seven of wands okay, that is also great card when it comes to healing and vibes उसके बाद five of wands तो देखिए, मैं यह आपर देख सकता हूँ कि एक बहुत बड़ा जगड़ा हुआ ये फिर कोई misunderstandings हुआ उसके बाद आप बहुत हुए और आप शायद अपनी best friend के साथ ये फिर किसी के साथ share किये हो बड़ उसको आप कुछ नहीं बोले हो कि आप hurt हुए हो, ये फिर आपको बहुत बुरा लगा है बड़ फिर भी आप उसको आप reach out करने के कोशिश किये हो बड़ ये reach out नहीं किये तो आप दोनों के बीच में vibes क्या है, हीली है वो धीरे-धीरे उसके बरफ पिगल रहा है और वो धीरे-धीर आपके करीब आ रहा है बड़ ये उसको पता नहीं कि क्यूं और कैसे वो आएंगे और उसको ये भी पता नहीं कि कैसे आपके साथ reach out करेंगे कैसे वो पुराने चीज़ों को बापस ले आएंगे बड़ उसको आना है क्योंकि उसके मन में ये है कि वो आपके साथ कुछ गलत किया है हो सकते ये argument में कुछ बहुत गलत बात बोल दिये हो या फिर आपको block किये हो या फिर आपसे बहुत बुरी तरीके से argument किये हो और उसके बाद उसको पता चल रहा है कि शायर आपके नजर से वो दुनिया को देखे नहीं है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह परसन के दो बूट्स अलग है तो शायर वो अभी वो सोच रहे हैं कि शायर आपके नजर से वो अगर दुनिया को देखते ये फिर आपके नजर से आपके environment को देखते तो शायद वो बहुत अच्छे से आपको समझ पाते मैं देख रहा हूँ कि आप उसको गुछसा दिलाए हो हो सकते हैं आप उसको message किये हो ये फिर बहुत जादा message ये फिर call करने के लिए आप वो बोले हो like कुछ ऐसे situations में situations हो जाएगा आपने सोचे नहीं थे कुछ एक बात आप बोले और उसके बाद वो भड़क गया और दोनों के बीच में बहुत ego issue हो गया तो इसलिए मैं देख रहा हूँ कि आज बहुत healing mode में हो ना आप उसके साथ जादा बात किये हो हो सकते हैं वो आपको unlock already किया है या फिर हो सकते हैं वो unlock करेंगे बट कुछ ego issues के वज़े से वो खुल के बात नहीं कर पा रहे हैं बट उसको अभी भी regret है कि वो आपके साथ बहुत बुरी तरीके से behave किये है और आपको ये क्या बहुत बुरी तरीके से hurt हुए हो like आपने सपने में भी सोचे नहीं थे कि ऐसे hurt हो सकते हो ये फिर आप हमेशा ये feel कर रहे हो अभी क्या आपको ही हमेशा क्यों sorry बोलना पड़ता है क्यों हमेशा आपको ही block वो करते हैं सब कुछ मतब आप प्यार करते हो यही आपके एक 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 दोश है और इसके वज़े से ही आपको इतना कुछ सहना पड़ता है क्यों आपको इतना कुछ सहना पड़ता है क्यों वो आपको समझते क्यों नहीं है क्यों वो आपको accept नहीं करते है जैसे कि आप उनको जिस अच्छे तरीके से accept करते हो तो क्यों वो आपको accept नहीं करते हैं कुछ ऐसे सोच आप दोनों के बीच में चल रहा है जगडा या फिर arguments हो सकता है बट mostly inner conflicts के बारे में मैं बोल रहा हूँ आप मुँपे कुछ नहीं बोल रहे हो अंदर ही अंदर कोस रहे हो वो भी मुँपे कुछ नहीं बोल रहे हैं अंदर ही अंदर sorry बोल रहे हैं अभी देखूंगा आपके partner का next action next action देखिए 10 of cups यह आपको propose करेंगे या फिर बापस पुराने field पे चले जाएंगे यानि care हो सकता है आप जिस तरीके से relationship को खतम हुआ था यह फिर breakup हुआ था वहाँ से यह बापस आएंगे mark my word मैं एक चीज़ बोल रहा हूँ कि mercury retrograde में इसको बहुत ज़ादा allow मत करो धीरे धीरे करके allow करो yes unblock हुआ है बट ज़ादा message मत करो 19 jan के बाद जितना हो सके message करो अभी इसको ज़ादा बढ़ावा मत दो यह आ रहे इसको आने दो इसको प्यार करने दो इसको miss करने दो settle होने दो उसके बाद आपको इसको अच्छे तरीके से treat करना है अभी कोई spell कोई manifestations नहीं simply prayer करो manifest तो करी सकते हो spelling nine of wands yes यही बात मैं बोल रहा हूँ आपको थोड़ा सा रुकना है आपको इसको थोड़ा सा observe करना है आपको इसको थोड़ा सा अपने emotions को control करना है आपको इसको थोड़ा सा different तरीके से heal करना है different तरीके से situations को देखना है यहाँ पे cancer scorpio spices and sagittarius के energy आ रह हो आप अपने basic जो आपका demand है उस वह चीज़ बोलोगे मैं सिर्फ यहीं चाहता हूं under any circumstances में उस चीज़ से नहीं हट सकता हो आपको रहना है तो रहो यह वाले mode पे आप आओ और वो आपको यही वाले mode पे देखना चाहेंगे वो देखना चाहेंगे कि आप एक strong contender बनो ना कि एक easy person जिसको एक बार I love you बोलने से I love you बोले मतब देंगे तो यह आपको एक change करने के लिए आ रहे है इसका next action होगा sorry बोलना तो उस time पे ऐसे situations create करो जहां पर वो खुद feel करे कि हाँ उसको sorry बोलना चाहिए ऐसे situations easy मत करतो ताकि वो sorry ही ना बोले और आपको ticket from granted ले ले ठी ठीक है उसके बाद page of ones यह आपको message भी करेंगे शायद यह आपके साथ मिलेंगे भी यह फिर हो सकता है video calling के call video call करेंगे यह फिर आपको आपके साथ new year celebrate करेंगे यह फिर कुछ celebration का plan बनाएंगे बट बात हो जाएगा यहां पर एक positive बात हो जाएगा यहां पर यह आपको ले business के बारे में सोच सकते हो immigration के बारे में सोच सकते हो future में कहीं पे जाके settle होंगे यह सब के बारे में सोच सकते हो इसका next action होगा आपको लेके future के बारे में सोचना इसका next action होगा आपको लेके एक नया future बनाना और इसका next action होगा hidden मतलब यह आप आपके साथ future देखना चाते है बड़ ये नहीं बोलेंगे क्योंकि इसको लगता है it's too early to say ये आपके साथ तो interested तो है बड़ इसको अभी भी कुछ doubt है तो ये doubt clear करेंगे खुद के साथ कि क्यों वो आपको चाते हैं क्यों इसको आपको जरूरत है क्यों ये आपको प्यार करते हैं ठीके ऐसे चीज़ तो ये आपको एक good news की तरह ही लगेगा कि ये धीरे धीरे अपने bad habits को छोड़ेंगे ये आपको accept करेंगे ये आपको support करेंगे ये आपके pass आएंगे ये आपके लेके stand लेंगे and most importantly ये आपको accept करेंगे ये आपको change होने के लिए नहीं बोलेंगे करेंगे let's see next अभी देखूंगा कि इसका future क्या है इस relationship का future क्या है well इस relationship का future है two of pentacles यानि कि ये relationship एक harmonious balance में आ रहा है अभी इस situations में पहले शायग on and off था किसी किसी के लिए दो साल का relationship हो सकता है किसी के लिए हो सकता है आप दोनों ही married हो और ये unmarried है ये फिर आप unmarried हो ये फिर आप separated हो ये फिर दोनों married हो फिर भी आप चाते हो शादी नहीं चाते हो बट एक चाते हो एक proper relationship में आप आए जहाँ पे एक permanent बात वो करे permanent partner बने ये फिर ऐसा हो सकता है कि ये आप से बड़े है हो सकते है इसका wife भी है शायद आपका शादी भी नहीं हो सकते है बट इसके अलावा आप किसी को नहीं चाते हो ये फिर आप चाते हो कि इसका divorce हो जाए और आपके साथ ये connected हो जाए अगर ऐसे situation है ये फिर आप लोग same gender हो तो शादी आप नहीं चाते हो इस time पे बट आप एक proper commitment चाते हो verbal commitment चाते हो तो ये मिल जाए आपको इसी के साथ इस reading को कतम करता हो I hope ये reading आप लोग enjoy किये अगर enjoy किये तो comment section पर लिखिये कि I claim this message and आप लोग खुश रहिए mercury retrogradations आ रहे है retrograde होगा mercury तो थोड़ा सा careful रहिए और manifest कीजिए ताकि आप लोग बहुत अच्छे से रह सको और अपने gadgets के बारे में थोड़ा सा ख्याल रहिए मैं अलग करके specific video बनाऊंगा all the very best subscribe कीजिए and उसके बाद all button को please click कीजिए and video को like कर दीजिएगा okay bye bye take care